मुंबई में ऑनर किलिंग का एक मामला सामने आया है। एक युवती ने दूसरे धर्म के युवक के साथ लव मैरिज कर ली थी, जिससे उसके घर वाले काफी नाराज थे। युवती के पिता और भाई ने अपने साथियों के साथ मिलकर दोनों की हत्या कर दी। पुलिस ने सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। मुंबई में यह ऑनर किलिंग का मामला सामने आया है। मुंबई के गोवंडी इलाके में पिता, भाई और 3 नाबालिगों ने मिलकर अपनी ही बेटी और उसके पति की हत्या कर दी। दरअसल युवती ने दूसरे धर्म की लड़के से लव मैरिज की थी, जिससे परिजन नाराज थे और उन्होंने गुस्से में आकर दोनों की हत्या कर दी। बीते 14 अक्टूबर को मुंबई के गोवंडी पुलिस थाना इलाके में एक युवक का शव मिला था। उसकी उम्र 20 से 22 साल के बीच थी और उसकी हत्या की गई थी। मुंबई पुलिस के जॉन डीसीपी हेमराज राजपूत ने इस मामले का खुलासा करने के लिए 10 टीमें बनाई। पुलिस की टीमों ने पाया कि मृतक की पहचान 22 साल के करण रमेश चंद्र के रूप में हुई है और वह उत्तर प्रदेश का रहने वाला था। इस मामले में गोवंडी पुलिस स्टेशन में आईपीसी की धारा 302 और 201 के तहत मामला दर्ज किया गया था। इस मामले की जांच करी पुलिस को रमेश चंद्र की पत्नी के पिता पर शक हुआ, जिसके बाद गोरा रसेदुन खान से पूछताछ की गई। अधिकारियों से पूछताछ के बाद कबूल किया गया कि उसने अपने बेटे सलमान गोरा खान और अन्य साथियों की मदद से हत्या की है। आरोपी ने बताया कि उसने अपनी बेटी गुलनाज और उसके पति करण को मार डाला था, क्योंकि दोनों ने उसकी मर्जी के खिलाफ शादी की थी। पुलिस को गुलनाज का शव नवी मुंबई के सुनसान इलाके से बरामद हुआ। वो जगह आरोपी ने दिखाई थी। पुलिस ने पिता, भाई समेत कई आरोपियों को पकड़ लिया है। इसके अलावा हत्या में शामिल अन्य आरोपियों को भी पुलिस ने हिरासत में लिया है।
14 अक्टूबर शाम को गोवंडी इलाके में एक 20-22 साल के लड़के की डेड बॉडी मिली थी। उस सिलसिले में हमने 10 टीम फॉर्म की और उसमें विक्टिम जो है, विक्टिम करण रमेश चंद्र, ये यूपी का रहने वाला है, ये हमने आइडेंटिफाई किया और इस सिलसिले में हमने उसका ससुर गोरा रईसुद्दीन खान इसको कस्टडी में लिया। उसके साथ में उसका लड़का सलमान गोरा खान और उसके कुछ दोस्तों ने मिलके विक्टिम का मर्डर किया, ये वहां पे बताया। विक्टिम करण ने एक्यूज की लड़की गुलनाज के साथ में लव मैरिज किया था। इस सिलसिले में सभी एक्यूज ने मिलके इसमें विक्टिम करण और उसकी जो वाइफ है और एक्यूज की लड़की गुलनाज, इसका भी मर्डर किया। गुलनाज का जो डेड बॉडी है वो नवी मुंबई एरिया से हमने रिकवर किया है। इस सिलसिले में 3 एक्यूज को हमने अरेस्ट किया, साथ में 3 जो माइनर लड़के हैं उनको भी हमने ताबे में लिया है। एक्यूज की 27 तारीख तक कस्टडी है और इन्वेस्टिगेशन जारी है।